देर स्टुडेंट काहित्री स्कूल के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है और मैं आज 3.4 एक्सराइज तीन फॉर्मूला बेश पे हैं मैं बता रहा हूं यह वनी एक्सराइज इसमें तीन फॉर्मूला हमारे पास यह है साइन ठीटा एकल टू साइन एलफा है तो ठीटा एकल टू एन पाई प्लस मानस बन की पावर एन इंटू एलफा एक तो यह फॉर्मूला है इसका फर्स्ट सेकंड वाला कॉस ठीटा एकल टू कॉस एलफा तो ठीटा एकल टू टू एन पाई प्लस मानस एल्फा एक यह है और थार्ड वाला टैन ठीटा टैन एल्फा तो ठीटा एकल टू एन पाई प्लस एल्फा यह तीन फॉर्मूला पे आधा रेता है औरय का इस एक्सासाइज के अंदर आपको मुख्यमान निकालने और ब्यापकल मुख्यमान है न दो होँगी और ब्यापकल एक होता है तो अब आज इस एक्सासाइज को 3714 साइज को हम बताएंगे तो इसमें देखिए क्वेशन नमबर बन से लेखे और फूर्थ तक एक जैसे क्वेशन है इसमें से फ़स्ट और फूर्थ दू बता रहा हूं है क्वेशन नमबर वन टू फूर्थ सारे क्वेशन एक जैसे है इसमें इसने पूछा है मुख्यमान निम्न समीकनों की मुख्यमान तथा ब्यापक हल ग्यात करो तो देखो पहला कॉसर देखिए इसका मुख्यमान तथा ब्यापक हल यह पूछाए तो यहां से देखिए पहला कॉसर हमारे पास टेन एक्स एकलस टू अंडर रूड थिरी इसके मुख्यमान बताने ब्यापकल बता रहा है तो यहां देखो टेन में प्लस कहां कहां होता है तो देखो टेन में यहां पे तो सभी प्लस की होती है तो यहां प्लस होता है टेन में और 10 में यहां पर प्लस होता है तो यह है तो इसको क्या लिखेंगे हम यह तो डारेक्ट ही यह 45 जितना भी है यह कितना है 60 का है और इसको यह 100 C प्लस ठीटा है यहां पर यह आएगा पाई प्लस तो यहां देखें इसके मुख्यमा लिख रहे हैं हम 10 X X equals to 10 में अंडरूर 3 मान 60 का होता है तो 10 पाई बटे 3 लिखेंगे 10 60 का मान अंडरूर 3 होता है ठीक है 60 ही है पाई बटे 3 60 होता है एक तो यह होगा और एक पाई प्लस पाई बटे 3 होगा एक होगा 10 में पाई प्लस पाई बटे 3 यह दो मान होंगे एक तो यहां होगा एक पाई बटे 3 यहां पे होगा और इस जगे प्लस के होते हैं 10 और इस जगे मानस के होते हैं ठीक है न तो यह दो मान आए मुख्य मान तो यहां देखो 10 एक यह मुख्य मान है एक्स बरावर एक तो यह आएगा पाई भाई थरी और एक तीन पाई और एक पाई चार पाई बटे थी यह आएंगे दो मान मुख्य मान है अब ब्यापक हल देखिए ब्यापक हल हम इसी से रिकालते हैं फस्ट वाले से तो ब्यापक हल देखिए भ्यापा का हल में हम क्या करेंगी यहां से ऐसी दिखेंगी 10 एक्स वरावर 10 पाई वाई, तिरी, टेन झीटा बरावर टेन एलफा, ये वाला फॉर्मूल लगा रहे हैं, तो ठीटा बरावर ठीटा हमारे पास, एकस बरावर एलफा ये है, तो ये आएगा व्यापक हाली, तो मुख्यमांद तो ये होगी हमारे पास, और व्यापका लिये होगे ठीक है ऐसे हमें ये question करने है simple question है ज्यादा कठे नहीं है चलो इसका question number देखिए अब fourth वाला question fourth है हमारी पास कोशेक एक्स बरावर माइनस दो कोशेक एक्स बरावर माइनस दो यह है तो सबसे पहला काम यह है के sign cost 10 तीन फर्मूला है हमारी पास अगर 10 कोट हो तो बनापौन 10 कर लो सेक हो तो बनापौन कोश कर लो कोशेक हो तो बनापौन sign कर लो फ्रेले साइन को स्टेन में इसको चेंज करती है तो इसको हम लिख सकते हैं बन अपून साइन एक्स ऐसे करनो ऐसे ऐसे इसका क्रोस मर्टिप्लाई करेंगे तो यह आएगा माइनस दू साइन एक्स बरावर एक तो साइन एक्स बरावर माइनस एक्विटी दू यह है अब साइन का फॉर्मूला लगाना है हमें तो दिखो साइन में नेगेटिव कहां कहां होता है यह साइन का मान है नेगेटिव तो साइन में माइनस का मान होता है एक तो इधर होता है और एक इधर होता है यह जगे और इस जगे यहां मानस का होता है तो इसको तो पूरा चक्कर लगाए है यहां पाई प्लस आएगा यह कितने का माना है सायन में 30 का माना है तो पाई वाई 6 लेके दो प्लस पाई वाई 6 और इसको लिखेंगे तो 280 मानस तो 360 मानस लिखते हैं 2 पाई मानस क्योंकि पाई और 2 pi no change होते हैं इसलिए pi 2 pi से हम निकले लिखते हैं तो 2 pi मानस यहां भी लिखे दो pi y 6 तो यह मुख्मान आएंगे तो इसको हम क्या लिखेंगे इसको लिखेंगे sin x बराबर इसको लिखेंगे इसको यह वाला sin में pi plus pi y 6 एक मंग तो यह होगा और एक यह होगा 2 pi minus pi y 6 यह आपको बनाना आना च Helen यह देखिए आपको यह मालम है इसमें सभी plus के होते है इसमें sign और Co in two my 10 are code plus के होती हैं इसमें cos inbox can produce के होते हैं तो आप इसको देखके पहले यह मालुम करना यह sign माइनस का है तो माइनस आयन यहां और यहां होता है तो यहां देखिए इसमें थर्ड वाले में पाई ब्लस ठीटा इसमें टू पाई माइनस ठीटा अगर यह होता तो पाई माइनस होता है इसमें और इसमें तो सिंपल होता है 90 तक तो यह आएगा ठीक है अब इसको आप लिख दीजिए मुख्यमान क्या होगा तो X से बराबर ये क्या है 6 पाई और 7 पाई बटी 6 ये आया इसमें 6 दूने 12 पाई में से 1 पाई गया तो 11 पाई बटी 6 तो ये मुख्यमान हुए मुख्यमान तो यह हो गई भाई ठीक है अब व्यापक हल देखिए तो व्यापक हल जब हम निकालती हैं तो यह बराबर यह लिखती है तो व्यापक हल में हम सिंबल लिखेंगे साइन एक्स बराबर साइन यह फस्ट वाला सेवन पाई बटे शिक्स तो एक्स बराबर अब यह देखो साइन ठीटँ बराबर साइन alpha यह वाला है, sin theta वराव sin alpha theta हमारे पास यह है और alpha है, इसमें लगा दो तो n pi mais minus 1 की power n और alpha हमारे पास say pi वोटे शे, तो यह इसका आया ब्यापाखल, यह मुख्यमान आया तो ऑर वो ब्यापाखल आया, ऐसे हमें यह question करना है, तो question να हमोटर एक से लेकिए चार तक तो ऐसे होंगी अब इसके आगे पाच्वा क्वेशन देखिए क्वेशन नमर पाच है हमारे पास कॉस कॉस 4x बराबर कॉस 2x ब्यापक हल ग्याद करो अब सबके ब्यापक मालूम मालूम करने तो यह देखो कॉस ठीटा पराबर कॉस यह वाला फॉर्मूला लगाना है हमें और ठीटा पराबर टू एन पाई प्लस माइनस एलफा हमारे पास यह है और ठीटा यह है टू एक्स ऐसे लिखेंगे अब एक बार हम प्लस लेते हैं यह एक्स है और एक बार हम प्लस लें मालूम तो प्लस लेंगे तो यह हो जाएगा फूर एक्स और यह प्लस लिया तो यह इदर आएगा तो माइनस के टू एक्स बराबर टू एन पाई यह प्लस लिया हमने एक बार तो टू एक्स इदर आएगा तो माइनस का हो जाएगा तो यह आएगा टू एक्स एक्स टू टू एन पाई तो दो से दो कट जाएगा तो X बराबर N पाई एक तो यह आएगा ब्याप पधल दूसरा देखिए मानस लें मानस लेंगे तो 4X बराबर इसके ले रहे मानस प्लस यह मानस लेंगे तो मानस इधर आएगा तो प्लस का हो जाएगा 2N पाई तो यह आया 6X और 2N पाई और इसका भाग लगाओ तो X बराबर आएगा 2N पाई बटे 6 तो इससे इसको काड़ दिया 3 बार तो N पाई बटे 6 A के यह आया तो A किये और A किये ऐसे ब्यापक हल दो आएंगे इसके चीक है चलो कॉशन नमर 6 देखिए जी जी कॉशन है इसी तीन फॉर्मूला पर आधारित कॉशन है तो कॉशन नमर 6 हमारे पास है कॉश्ट 3X, कॉश्ट X और माइनस कॉश्ट 2X कॉश्ट 3X प्लस कॉश्ट X माइनस कॉश्ट 2X बराबर जी हो यह तो पहले तो हमें ना इसमें फॉर्मूला लगा के इसको सॉल्व करेंगे चलो इन दोनों में लगा दो कॉश्ट C प्लस कॉश्ट D वाला तो यह आएगा 2 कॉश्ट C प्लस D बटे दो और कॉश्ट C माइनस D बटे दो और माइनस का कॉश्ट 2X हमको यह मालूम था कि इसमें फॉर्मूला लगाएंगे तो यहां कॉश्ट 2X आएगा तो कॉमन आ जाएगा ठीक है ना तो यह सब प्रेक्टिस से आता है तो आप प्रेक्टिस करते रोगे तो आपसे भी आ जाएगा और 2 C यह 4X में 2 का भाग लगाएंगी तो 2X और कॉश्ट यह 2X में 2 का भाग लगाएंगी तो 2 cos x minus 1 तो एक बार तो ये बराबर 0 cos 2 x बराबर 0 तो ये 0 कितने का मान होता है cos 90 का होता है 0 मान cos 90 का होता है तो cos pi y 2 लिख सकते हैं cos चीटा बराबर cos alpha ये वाला लगा रहा है फर्मूला तो ये और ये तो इसको हम लिखेंगे 2 x बराबर 2 n pi प्लस मानस ये alpha pi y 2 और 2 से कर दो इसमें divide तो x equal to 2 से divide करेंगे तो n pi आएगा और यहां पर हो जाएगा pi y 4 तो ये आएगा ठीक है हमने ये बराबर 0 लिया तो ये आया अब ये second वाला ये लेंगे तो second ये लेंगे तो यहां देखो अब लिखेंगे हम 2 cos x minus 1 equals to 0 2 cos x minus 1 equals to 0 ये और ये बन को अधर ले जाएगे एक को तो 2 cos x बराबर 1 cos x बराबर 1 बटे 2 अब cos में 1 बटे 2 मान कितने का होता है 60 का तो इसको हम लिख सकते हैं cos x बराबर cos 60 5 by 3 होता है 60 अब cos theta बराबर cos alpha तो theta बराबर 2 and pi plus minus alpha तो ये आएगा अंसर और एक अंसर ही आएगा ऐसे तो मैं ये question करना है ये द्यापकल है चलो इसके बाद question number 7 देखिए 7 क्या कहता है अगर एक जैसे होंगे तो छोड़ सकता हूं तो 7 question में हमारे पास ये है छोटे छोटे question है ज्यादा बड़े बड़े नहीं है sin 2x plus cos x बराबर 0 देखो इसमें sin 2x का formula लगा पहले तो 2 sin x cos x plus cos x बराबर 0 cos x बराबर हमने माना common ले लिया इसमें से तो यहाँ से आएगा 2 sin x plus 1 बराबर 0 अब एक बार cos x बराबर 0 रखेंगे हम cos में 0 मान होता है नब बेखा cos theta बराबर cos alpha theta बराबर 2n pi plus minus alpha pi by 2 तो एक तो यह आया है भाई इससे अब यह तो इससे करेंगे तो 2 sin x plus 1 बराबर 0 और 2 sin x plus 1 तो 1 को हम इधर लेके जाएंगे तो यह हो जाएगा मानस का और 2 से लगाएंगे इसमें भाग तो यह आएगा sin x बराबर मानस एक वटे 2 अब आप यह देखोगे sin में मानस एक वटे 2 मानस कहा होता है तो sin में मानस इधर होता है इधर होता है अब इसका ब्यापकल निकालना है तो यहाँ देखेंगे तो पाई प्लस लिखेंगे क्योंकि यहाँ से यहाँ तक पाई है पाई प्लस यह कितने का मानस एक वटे 2 यह 30 का है तो πाई वाई 6 यह लिखेंगे तो यहाँ पर हम लिख सकती है साइन एक्स बरावर साइन पाई प्लस पाई वटे 6 हमने यह ऐसे किया है कि यह निगर्टिव कहां होता है साइन तो यहां होता है और इसमें हमें यह देखा माइनस को अठा कि एक वटे दो कितने गवान है तो एक वटे दो 30 का है तो पाई प्लस पाई वाई 6 लिखा है तो यह आजाएगा साइन एक्स बरावर यह आया साइन 7 पाई वाई 6 अब सांगे टीटा बराबर सांगे आलफा तो टीटा बराबर अन पाई प्ल्स माइनस बन की पॉovर एन और एलफा हमारे पास साथ पाईवर देच है ऐसे हमें ये कॉशन करना है तो एक तो ये अंसर आया और एक ये वाला अंसर आया चलो question number 8 देखिए simple simple question है सारे और सभी question आप अच्छी तरह से सीख लो practice करो और दो तीन बार अगर ये question करोगे तो फिर आप से हो जाएंगे ये question number 8 है ना ये very important है ये board exam में आ चुका है तो ये है से कंप्टीशन में भी आता है ये और तुमारे एंडॉल एक्जाम में भी आता है बन माइनस 10 टू एक्स ये है तो इसमें क्या करेंगे हम इसको भी 10 में convert करो इसको 10 में पहले change कर लो तो SEC square ठीटा बरावर होता है 1 प्लस 10 square ठीटा तो इसकी जगे आप लिख सकते हो बन प्लस 10 square 2 x और ये बन माइनस 10 2 x ऐसे लिख सकते हो अब इदर भी बन प्लस का है दर भी प्लस का बन से बन तो कट गया और इसको हमें इदर लाएंगे तो यह होगा 10 square 2x और यह इधर आएगा तो प्लस खा हो जाएगा 10 to x बराबर 0 अब 10 to x इसमें से कॉमल लिया हमने तो यहां आएगा 10 to x और प्लस बन एक उस्ट जीरो तो एक तो यह आया 10 बराबर 0 एक यह बराबर 0 चलो पहले इससे करती है 10 to x बराबर 0 10 में 0 कमाण 0 होता है तो आप ऐसे लिख सकते हो 10 to x बराबर 10 0 अब 10 वाला फॉर्मूला हम लगाए तो 10 theta बराबर 10 alpha तो theta बराबर n pi प्लस alpha alpha हमारे पास 0 और 2 से भाग लगाएंगे तो x बराबर आएगा n pi बटे 2 तो एक तो यह आया अब एक बार हम यह बराबर 0 लेंगे 10 to x बराबर 0 यह बराबर 0 अब बन को उधर ले जाएंगे पच्छांकर करकी तो यह मानस का हो जाएगा अब 10 negative कहां कहां होता है तो देखो यहां पे यहां पे सभी प्लस के यहां होता है मानस का और यहां होता है इसमें लेंगे तो यह 100 c माइनस है तो पाई माइनस यह कितने का मान होता है 10 में 45 का तो पाई माइनस पाई भाई 4 ऐसे लिखें यह तो इसको हम लेक सकते हैं 10 2x एक़स टू 10 पाई माइनस पाई बटे 4 तो यह आएगा 10 चार पाई में से एक पाई गया तो 3 पाई बटे 4 10 2x अब फॉर्मूला देखो 10 ठीटा बरावर 10 एलफा तो ठीटा बरावर n पाई फ्लस एलफा ए 3 पाई बटे 4 और 2 का भाग लगा दो तो x बरावर आएगा n पाई बटे 2 और 3 n पाई बटे 8 तो यह प्याप पकल आएगा और इदर यह आएगा ऐसे आपको यह कॉशन करने आप इसमें लास्ट कॉशन रह गया है तो उसको हमबर्क में आप देख लेना यह ना कॉशन नमबर 6 जैसा है जो कॉशन 9 है न वो कॉशन 6 के तरीका से होगा यह हमबर्क में आपको करना है और यह पूरा रेपीट करना है और सभी फॉर्मूला लर्ण करने हैं यह हमबर्क है ठीक है तो ऐसे आपको यह कॉशन करने आज के लिए इतना ही काफी है धन्यवाद